हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I think आप लोग अच्छे होंगे। ठीक है, आपका स्वागत है alpha institute में। और आज हम शुरू करेंगे कोटि की। कोटि पढ़ रहे थे, कोटि में हमने जीरो ऑर्डर पढ़ लिया हुआ था, यानी कि शून्य कोटि की अभिक्रिया पढ़ लिया गया था। और हम लोग पढ़ेंगे अब प्रथम कोटि की अभिक्रिया। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? प्रथम कोटि की अभिक्रिया, यानी कि रिएक्शन ऑफ फर्स्ट ऑर्डर। ठीक है, तो फर्स्ट ऑर्डर के बारे में पढ़ना क्या क्या, पहले एक बार समझ लो कि लेसन प्लान क्या क्या है आपके पढ़ने का आज के लेक्चर का। तो लेक्चर नंबर ये 6 है, ठीक है, 5 हो गया था कल कंप्लीट पीछे। तो पढ़ना क्या क्या भाई, पढ़ना यही है जो आपने जीरो ऑर्डर में पढ़ा हुआ था उसी तरीके से सेम टू सेम पढ़ने हैं। क्या पढ़ने हैं आपको? पहले तो पढ़ना है अभिक्रिया का प्रथम ऑर्डर के लिए, फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या करना है आपको, फर्स्ट ऑर्डर के लिए आपको समीकरण निकालना है। क्या निकालना है? समीकरण, वेग का समीकरण। किसका? वेग का समीकरण निकालेंगे, पहला काम। दूसरा काम क्या करेंगे भाई, दूसरा काम क्या करना है, इसका समाकलित वेग निकालेंगे। समाकलित वेग का समीकरण निकाला गया था, समाकलित वेग का समीकरण कल निकाला गया था शून्य ऑर्डर के लिए, फिर से वैसे ही निकालेंगे, फिर से वैसे ही निकालेंगे। ठीक है, समाकलित वेग का समीकरण, समीकरण लिखेंगे, पहले काम समीकरण लिखेंगे, फिर उसका समाकलित वेग निकालेंगे, फिर तीसरा काम हमारा होता है अर्ध आयु निकालना। क्या निकालना? अर्ध आयु निकालना। ठीक है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है भाई, फर्स्ट ऑर्डर का या प्रथम कोटि की अभिक्रिया बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा बार जो इस चैप्टर से पूछा गया वो क्वेश्चन यही है, फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन या फर्स्ट ऑर्डर की अभिक्रिया, और इसी से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन। तो समाकलित वेग या अर्ध आयु निकालेंगे। क्या निकालेंगे? अर्ध आयु यानी हाफ लाइफ निकालेंगे इसकी। ठीक है, हाफ लाइफ निकालेंगे। फिर से वही परिभाषा सेम होने वाली है, हाफ लाइफ की परिभाषा सेम होने वाली है। ठीक है, हाफ लाइफ की परिभाषा सेम होने वाली है। ठीक है, और चौथा आपका निकालेंगे, फोर्थ इसका पढ़ेंगे, लक्षण पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? लक्षण पढ़ेंगे कि भाई ये फर्स्ट ऑर्डर है तो फर्स्ट ऑर्डर के क्या क्या लक्षण हो सकते हैं। ठीक है, कौन कौन से लक्षण जो हैं वो फर्स्ट ऑर्डर के हो सकते हैं, उन्हीं के बारे में लास्ट में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज पढ़ेंगे क्या क्या भाई, सब वेग का समीकरण पढ़ेंगे, समाकलित वेग का समीकरण पढ़ेंगे, और अर्ध आयु पढ़ेंगे, और क्या पढ़ेंगे, उनके लक्षण पढ़ेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं, शुरुआत से करते हैं, इसके फर्स्ट ऑर्डर को शुरू करते हैं भाई। तो फर्स्ट ऑर्डर का पहले तो बात आती है कि भाई डिफिनेशन लिखना, आपको क्या लिखना है, डिफिनेशन लिखना है। तो मैंने बताया था डिफिनेशन लिखने का तरीका, मैंने आपको बताया था कि डिफिनेशन कैसे लिखी जाती है। ठीक है, उसी तरीके से निकाल के लिख देना भाई। समीकरण वाले जितने भी डिफिनेशन होते हैं सिंपल होते हैं, बिल्कुल बिल्कुल सिंपल होता है, उसे लिख सकते हो आप लोग। ठीक है, लिख सकते हो भाई। क्या करना है डिफिनेशन लिखने के लिए, आप क्या करना है, पहले आप समीकरण लिख लेना, समीकरण थोड़ा से बना लेना। तो क्या करते हो आप लोग, dx equal to समीकरण क्या लिखते हो, वेग का समीकरण dx upon dt समानुपाती होता है किसके, a minus x power n होता है। पावर n का मतलब क्या है, फर्स्ट ऑर्डर, यानी पहले ऑर्डर के लिए n की वैल्यू 1 होगी। प्रथम कोटि के लिए, प्रथम के लिए n की वैल्यू 1, तो यहाँ पे कर देंगे 1 कर देंगे। समझ गए बातें, समझ गए। तो क्या लिखोगे भाई, डिफिनेशन क्या लिखोगे, इधर देखना, डिफिनेशन क्या लिखोगे, देखते रहना। तो लिखेंगे किसी वे अभिक्रियाएं, वे अभिक्रियाएं, आराम से लिखते चलना भाई, आराम से लिखते चलना। वे अभिक्रियाएं जिनमें क्या करेंगे भाई, जिनमें अभिक्रिया का वेग, जिनमें अभिक्रिया का वेग, जिनमें, देखते रहना, दोनों हाथ में मेरे देखते रहना, दोनों हाथ मेरे देखते रहना, कहाँ कहाँ कैसे कैसे काम कर रहे हैं। क्या बोला गया, अभिक्रिया का वेग, मैं जहाँ पे लिख रहा हूँ समीकरण भी दिखा रहा हूँ कैसे लिख रहा हूँ मैं। अभिक्रिया का वेग मुझे भी याद नहीं, मैं सिर्फ देख देख के लिख रहा हूँ। देखो भाई, अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग अभिकारक के, क्या लिखेंगे, अभिकारक के, अभिकारक के एकल घात, एकल अभिकारक के एकल एक अभिकारक के सांद्रता के, ऐसे लिखेंगे, सांद्रता के एकल घात, एकल, एकल का मतलब क्या होता है, एक, यानी क्या होते हैं, एक लिख सकते हो, यानी 1 लिख सकते हो, ठीक है। एक घात, एकल घात के क्या है ये, समानुपाती, क्या है, समानुपाती है, समानुपाती है। ऐसी अभिक्रिया या उस अभिक्रिया को, या ऐसी अभिक्रिया, ऐसी अभिक्रिया, ऐसी अभिक्रिया क्या कहलाती है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। समझ गए बातें, समझ गए, कहलाती है। समझ गए बातें, समझ गए, बिल्कुल समझ गए आप लोग। क्या कहला गया भाई, क्या कैसे लिखा गया, फिर से देख लेना, फिर से समझ लेना कैसे लिखा गया। प्रथम कोटि की अभिक्रिया या फिर कह सकते हो वे अभिक्रियाएं हैं, वे अभिक्रिया, मैं अभिक्रिया को दिखा दूं तो कोई अभिक्रिया ए था, किसमें बदल गया, पी में बदल गया, तो मैं कहूँगा वे अभिक्रियाएं हैं, वे अभिक्रियाएं हैं जिनमें अभिक्रिया का वेग, मैं गोला मार्क कर रहा हूँ, अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग अभिकारक के सांद्रता के, सांद्रता यही है ना अभिकारक की, अभिकारक के सांद्रता के एकल घात के समानुपाती होता है, एकल घात के समानुपाती होता है, उसे क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, प्रथम कोटि की अभिक्रिया। क्या क्या कहते हैं उसे? प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहते हैं। समझ गए, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहते हैं। अब बात करते हैं इसके समीकरण लिखने का तरीका। तो समीकरण लिखने का तरीका सिंपल सा यही है। क्या है? सिंपल सा यही है। तो क्या कहेंगे, जो आपने लिखा हुआ था उसी की बात करते हैं भाई। लेक्चर 6 है, ये लेक्चर 6 है। आप लोग लगातार कंटिन्यू बने रहिए आप लोग मेरे साथ, और हम आपको एक एक चीज़ें बहुत ही आसानी से और अच्छे तरीके से देंगे, ठीक है। मान लेते भाई, माना मेरे पास अभिक्रिया कोई थी क्या, ए थी, वो किस में बदल गई? पी में बदल गई। किस में बदल गई? पी में बदल गई। तो यदि मैं मान के चलता हूँ भाई टी समय बराबर क्या था, समय जब जीरो था, समय वही सेम कहानी, समय जब जीरो था इसकी सांद्रता कितनी है? ए थी। कितनी थी? ए थी। उस समय इसकी सांद्रता कितनी बनी होगी? जीरो बनी होगी। सेम कहानी बिल्कुल पूरी तरीके से रिपीटेड है, रिपीटेड बाय मूवी है ये, समझ जाओ कि रीमेक मूवी है पूरी तरीके से। जीरो ऑर्डर या पीछे के जितनी भी समीकरण है, समीकरण बने हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। इक्वेशन, सभी इक्वेशन के रीमेक बन रहे हैं यहाँ पर। यदि क्या करना है, टी इक्वल टू टी पे चला गया, कुछ समय बीतने के बाद, क्या कहेंगे, कुछ समय बीतने के बाद, मान के चलो ये ए था, इसमें से कम कितना हुआ, एक्स कम हो गया, तो ये बनेगा कितना, जो जितना इधर से कम होगा उतना इधर बनेगा, तो कहेंगे एक्स बन गया। कितना बना? एक्स बन गया। ये कहानी तो सबने लिखी थी, सबने लिखी थी। मैं कहूँगा समीकरण का वेग, वेग का समीकरण, मैं वेग का समीकरण लिखूं तो वेग का समीकरण मैं क्या लिख सकता हूँ भाई, वेग का समीकरण मैं क्या लिख सकता हूँ, dx upon dt। यही होता है वेग, अपना वेग यही होता है ना, अभिक्रिया का वेग। लिख लो भाई, अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग क्या होता है, dx upon dt होता है। वही किसके समानुपाती होता है, वही किसके समानुपाती होता है, इसकी पावर जो घात है उसकी a minus x के पावर 1 हो जाएगा। 1 कहने का मतलब प्रथम कोटि की है, प्रथम कोटि के लिए बात कर रहे थे, n की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे, 1 हो जाएगी। बात समझ गए, बात समझ गए आप लोग। फिर जानते हो क्या करोगे, dx upon dt, जिसको हटाओगे, प्रोपोर्शनल हटाओगे यानी समानुपाती चिन्ह का हटाओगे तो क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा, k आएगा, जिसे प्रथम कोटि का वेग स्थिरांक कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रथम कोटि का वेग स्थिरांक कहते हैं। क्या हो जाएगा, a minus x into में हो जाएगा, हो जाएगा। बातें समझ गए, बातें समझ गए। यहाँ से आगे चलते हैं, आगे चलते हैं भाई। ये चीज़ें हो गए, इसी को कहते हैं हम लोग इसी को कहते हैं अभिक्रिया का वेग का समीकरण। क्या कहते हैं, अभिक्रिया के वेग का समीकरण। इसी को क्या कहते हैं, अभिक्रिया के वेग का समीकरण कहते हैं। समझ गए, अभिक्रिया के वेग का समीकरण कहते हैं। अब आगे लिखते हैं भाई, नेक्स्ट आपने कहा था, मैंने कहा था अभिक्रिया का वेग पढ़ेंगे, अभिक्रिया का वेग का समीकरण यही होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में कैसा पूछता है, यदि 2 नंबर में पूछेगा तो पूछेगा अभिक्रिया के वेग, प्रथम कोटि के लिए अभिक्रिया के वेग का समीकरण लिखिए। क्या करिए, प्रथम कोटि के लिए अभिक्रिया के वेग का समीकरण लिखिए। तो क्या करोगे, पहले आप डिफिनेशन, उसका डिफिनेशन लिखोगे, फिर इसके बाद इसको अभिक्रिया माना, अभिक्रिया ए से पी में बदल रही है तो इसको इस तरीके से दिखाओगे, यही आपका क्या हो जाएगा, अभिक्रिया के वेग का समीकरण। ध्यान रखना, अभिक्रिया के वेग का समीकरण ये। फिर नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे हम लोग, क्या करेंगे, नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे समाकलित वेग का समीकरण। किसका? समाकलित वेग का समीकरण, ठीक है, लिख लो भाई, समाकलित वेग का समीकरण, वेग का समीकरण। इसको कर देता हूं मैं, मार्क कर देता हूं मैं भाई इस तरीके से, नहीं तो ऊपर से नीचे तो लोग मिला नहीं पाओगे। या इसी को कहते हैं वेग स्थिरांक का व्यंजक, वेग स्थिरांक का व्यंजक, ठीक है, क्या कहेंगे? वेग स्थिरांक का व्यंजक कहेंगे। बातें समझ में, कुछ भी कोई भी नाम दे मतलब एक ही है, वेग स्थिरांक का व्यंजक बोले या समाकलित वेग का समीकरण बोले, वो डिपेंड करता है वो कैसा टीचर पेपर बना रहा है, क्या मान के चलता है, क्या नाम देना चाहता है वो, ठीक है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो बात करते हैं भाई, जानते हो सबसे बात समाकलित कहने का मतलब क्या है, जो भी समीकरण दिख रहा है उसको समाकलन कर दो। क्या करो, जो समीकरण दिख रहा है उसको समाकलन कर दो। इसे मान लेते भाई, इसका मान लेते समीकरण एक था, क्या है ये समीकरण एक है, तो मैं कह सकता हूं भाई समीकरण एक को समाकलित करने पर कह सकते हैं समीकरण एक को समाकलित, या फिर समीकरण एक को थोड़े से क्या कर दो आप लोग, थोड़े से वो कर दो, थोड़ा से भाई घुमा लो, घुमा लो इसको, dx का dt को इधर भेज सकते हैं, dt को इधर भेज सकते हैं, x को a minus x को इधर भेज सकते हैं। क्यों भेज सकते हैं मैं बता रहा हूँ, a minus x को इधर भेज देते हैं और dt को इधर भेज देते हैं, क्या हो जाएगा k into dt हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जानते हो समाकलन उसी का होता है जिसका क्या हो, फलन हो, जिसका फलन होता है उसी का समाकलन होता है, बड़े अच्छे से जानते हैं इस बात को। तो फलन किसका, x का है, तो समाकलन भी x का ही होगा, इसके सापेक्ष क्या होगा, x के सापेक्ष ही होगा। तो कहेंगे x वाले को इधर भेज ले, x वाले टर्म को इधर भेजते हैं और t वाले को अलग भेजते थे, क्योंकि इसका फलन दूसरा है, ठीक है, बात समझ गए। इसका दोनों फिर करेंगे क्या, समीकरण इसी को एक मान लो या इसको भी एक मान सकते हो, जो भी मानना चाहो। तो कहेंगे समीकरण एक का क्या कहेंगे, समीकरण एक को समाकलित करने पर या एक समीकरण एक का समाकलन करने पर, समझ गए, बातें समझ गए। समीकरण एक का समाकलन करने पर समाकलन कर लो भाई, क्या करेंगे, समाकलन कर दिया डी एक्स अपान क्या कहेंगे ए माइनस एक्स। इसी चीज़ को हम क्या लिख सकते हैं, पहले जिसको देखो लिखने का तरीका समझ जाओ कि आसान है बिल्कुल। इसको लिख सकता हूँ मैं a minus x into d t, sorry d x लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं भाई, a minus sorry a power a एक बटे a minus x into d x लिख सकते थे, बिल्कुल लिख सकते थे। Upon equal to x के dt। अब समझ गए भाई, समझ गए बिल्कुल। क्या करेंगे, इसका समाकलन करेंगे तो क्या होगा, 1 अपान ए माइनस एक्स है। तो बात समझ लेना, जैसे कहीं ऐसा दिख जाए तो समझ लेना कि इसका होता है ln a minus x, वो भी कैसा होगा, निगेटिव में होगा। कैसा होगा, निगेटिव, यानी कि माइनस में होगा, ठीक है। याद कर लेना इस चीज़ को, मैथ की चीज़ें हैं थोड़ी से आपको, लेकिन बायो वाले भी होंगे तो इसमें ये क्या करना है, इसको याद कर लेना यहाँ से, ठीक है। ln का मतलब मैं बता देता हूँ यहाँ पर, ln का मतलब क्या होता है उससे मैं बता देता हूँ। शायद आपको नया दिखा होगा, ln एक नई चीज़ दिखी होगी, लेकिन मैं इसका मतलब बता देता हूँ, पुरानी चीज़ ही है, बस लिखने का तरीका अलग है, ठीक है। ln हो गया। अब के है क्या है, के क्या है, स्थिरांक है, स्थिरांक को बाहर कर लेते हैं। dt का क्या होगा, फिर से वही t होगा, तो यानी के के टी। अब समाकलन किया गया है, यहाँ पर निश्चित समाकलन नहीं है, क्या है, निश्चित समाकलन नहीं है, तो लिमिट नहीं रखी गई है, तो निश्चित समाकलन नहीं है, तो क्या करेंगे, एक समाकलन का एक स्थिरांक आता है जिसे हम लोग c बोलते हैं। क्या कहते हैं, समाकलन का एक स्थिरांक आता है। कोई चीज़ इसको समाकलन करते हो, यदि निश्चित समाकलन करोगे तो उसका कोई स्थिरांक नहीं आएगा, यदि निश्चित समाकलन नहीं करोगे तो उसका एक स्थिरांक आता है। बात समझ गए, सिंपल सी बात है, थोड़ी सी है भाई, जिसको ना समझ में आए वो याद कर लेगा, ठीक है। जो समझ गया बहुत बढ़िया चीज़ है, ठीक है। फिर भी समझने की कोशिश करना, क्या है, सी एक समाकलन वेग समाकलित एक स्थिरांक आएगा, ठीक है, समाकलन स्थिरांक कहते हैं। इस लिख लेना बगल में, क्या कहेंगे, समाकलन सी क्या है, सी इक्वल टू समाकलन स्थिरांक। समझ गए, सी इक्वल टू समाकलन स्थिरांक है। समझ गए, बातें समझ गए आप लोग, ठीक है। इसका रख लेंगे। फिर क्या होता है, देखो मतलब क्या हुआ इसका, ln का मतलब समझ जाओ। फिर से ln की बात कर लेते हैं, ln आगे बताएंगे हम, ठीक है। पहले समझ जाओ इसको क्या करना है, इसको कर लिए। फिर c की वैल्यू निकालना, मैं क्या क्या है, ये स्थिरांक, इसकी वैल्यू निकालना, तो इसकी वैल्यू हो गया, इसका निकालना होगा आगे, इसकी वैल्यू c का निकालोगे तो क्या कहेंगे, c कब निकाला जाता है। देखो समाकलन वेग का कभी आ जाए समीकरण में तो क्या करना है ना, जब t 0 था उस समय रख दोगे, x की वैल्यू क्या होगी वही रखोगे, आपका c की वैल्यू आ जाएगी। जैसे मैं कहूँ t बराबर जब 0 था, कोई समय नहीं लगा था, उस समय उत्पाद कितना बना था, उत्पाद की मैं बात करूं, x की वैल्यू की बात करूं तो कितना बना था उस समय, x कितना बना था भाई, 0 बना था। क्या बना था, x 0 बना था, तो कहेंगे x की वैल्यू क्या थी, 0 थी। अब दोनों को उठा के इसी के अंदर रख दो। क्या करना है आपको, c की वैल्यू निकालना हो तो सिंपल सी बात है, क्या करना है आप लोग, समय 0 देख लेना जब अभिक्रिया शुरू नहीं हुई थी, ठीक है। अभिक्रिया जब शुरू नहीं हुई थी उस समय उत्पाद कितना बना था उसी की वैल्यू रख दोगे, आपकी सी की वैल्यू निकल के आ जाएगी। कोई भी अभिक्रिया हो सब में यही काम करेंगे, ठीक है। क्या करना है, t बराबर 0, x बराबर 0 होगा, तो क्या रखेंगे भाई, minus ln a minus 0, x की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे 0, बराबर k into 0 plus में c। तो यहाँ पे c की वैल्यू क्या आ जाएगी भाई, माइनस ln a हो जाएगा, क्योंकि इसमें से घटाएंगे a ही आएगा, माइनस ln हो जाएगा। बात समझ में आई, इसकी वैल्यू खत्म, ठीक है, बात समझ गए। तो c की वैल्यू उठा के उसमें रख दो, क्या करो, c की वैल्यू उठा के उसमें रख दो, तो क्या आएगा, ln a minus x बराबर के टी माइनस क्या हो जाएगा, ln a हो जाएगा। बात समझ गए, ln क्या हो जाएगा, a हो जाएगा। समझ गए बातें, समझ गए आप लोग, ठीक है। मैं थोड़ा सा इधर का रफ कर रहा हूँ, इधर का रफ कर रहा हूँ, देखते रहना आप लोग, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना और ले लेना, पॉज करके इसको देखना हो तो देख लेना, लिखना हो तो लिख लेना, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं इधर का थोड़ा सा रफ कर रहा हूँ, इधर की चीज़ें तो सिंपल सी थी, रोज़ पढ़ते आ रहे हो, रोज़ पढ़ते आ रहे हो, हमेशा पढ़ते आ रहे हो, ठीक है। इधर की चीज़ें थोड़ी सी नहीं दिख रही होंगी, लेकिन फिर भी समझने की कोशिश कर लेना, समझ जाओगे, बिल्कुल आसान है, बिल्कुल चुटकियों में कर जाओगे भाई, बिल्कुल चुटकियों में करोगे, ठीक है। देख लो भाई क्या करना है आपको, अब क्या करना है, अब समझ जाओ ln का मतलब क्या होता है। इधर देखो, अब मैं इसको इधर भेज सकता हूँ, इसको इधर भेज सकता हूँ, दोनों को एक साइड कर लो। क्या करेंगे, ln को मैं ln a को इधर भेज सकता हूँ, बिल्कुल भेज सकता हूँ। तो क्या कहेंगे भाई, ln minus ln a minus ln a minus x plus में ln a बराबर के टी लिख सकते हैं। इसी को थोड़ा से सजा के लिखिए तो के टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ln a minus ln a minus x हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, समझ गए, ऐसे ही होगा, ठीक है। अब समझ जाओ, एक फार्मूला आपने पढ़ा होगा, आपने फार्मूला कक्षा 10 में ही पढ़ा होगा या पीछे ही पढ़ा होगा, 11 में भी पढ़ा होगा आपने। क्या बोला गया था फार्मूला, एक होता है लॉग, आपने पढ़ा होगा log m minus log n का फार्मूला पढ़ा होगा। क्या होता है भाई, log m minus log n क्या होता है भाई, log m power n क्या होता है, log m power n। देखना भाई इसका फार्मूला का समझ लेना, इस कोई भी फार्मूला किसी भी तरीके से लिखा जाए उसको लिख सकते हो, ध्यान रखना। माइनस में 2 लाख की वैल्यू यदि माइनस में होगी तो जो लॉग की वैल्यू प्लस में होती है वो भाग में ऊपर होगी, और जो माइनस में लॉग की वैल्यू होती है उसे माइनस नीचे कर देंगे। समझ गए, ट्रिक होता है, सिंपल सी बात, याद करने की जरूरत नहीं, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, आसान आसान करके पढ़ते हैं। इससे क्या करते हैं, आसान करके पढ़ते हैं। क्या करेंगे, यहाँ पर देखो लॉग m है, लॉग m की वैल्यू क्या है, प्लस में तो ऊपर रखेंगे, लॉग n की वैल्यू क्या है, माइनस में तो इसको नीचे रखेंगे। इसको किसी भी तरीके से उल्टा करके भी दे दे तो भी फॉर्मूला लिख दे, इसी को लिख देता minus log n plus log m करके दे देता, यहीं से फार्मूला लिख देना, यही है फार्मूला। क्यों? क्योंकि प्लस वाली को ऊपर रखना है, माइनस वाली को नीचे रख देना। समझ गया? यदि दोनों प्लस हो जाते तो गुणा हो जाता है, क्या हो जाता है, लॉग m गुणे n हो जाता है। समझ गए, फार्मूला याद हो गया।
याद हो गया, तीन ही फॉर्मूले हैं। तो एक बात समझ जाओ, ln के मतलब समझ जाओ, तो कि इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, क्या लिख सकता हूँ भाई, फार्मूला ये वाला लगा दोगे, कौन सा फार्मूला लगाओगे, ये वाला फार्मूला लगा दोगे, क्या हो जाएगा भाई, ln K T equal to ln A बटे क्या हो जाएगा, ए माइनस एक्स हो जाएगा, हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। समझ गए बातें, समझ गए बिल्कुल। क्या करना है, जो प्लस में है उसको ऊपर रखेंगे, जो माइनस में है उसको नीचे रख देंगे। समझ गई बात है। ये हो गया आपका एक समाकलित वेग का समीकरण। क्या है, समाकलित वेग का समीकरण। जब आपने समाकलन पढ़ा होगा, जो मैथ वाले होंगे, जो बायो वाले वो भी ध्यान दें भाई। जब भी देखो ln का मतलब समझ जाओ, ln एक नया शब्द आपके लिए, लेकिन नया है नहीं एक्चुअल में, आपने पढ़ा होगा। देखो क्या है, आप जानते हो लॉग की वैल्यू, आप जानते हो लॉग 10 की वैल्यू, लॉग 1 की वैल्यू, लॉग 2 की वैल्यू, लॉग 3 की वैल्यू, सारी चीजें जानते हो आप लोग, ठीक है, सब कुछ जानते हो। लेकिन एक चीज ln क्या है, देखो जब किसी का लॉग और बेस ई ले लेते हैं, क्या लेते हैं, लॉग बेस ई लेते हैं, उसी को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में केमिस्ट्री में कहते हैं ln। क्या कह देते हैं भाई, ln कह देते हैं, ठीक है। लेकिन जो हमें लॉग की वैल्यू पता है, जो हमें लॉग की वैल्यू पता है वो लॉग 10 पता है, बेस 10 का वैल्यू पता है। जैसे मैं कह दूं log 2 base e, log 2 base e कह दूं तो इसको हम ln 2 भी लिख सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ln 2 भी लिख सकते हैं। अब इसी को क्या करना है, अब बातें समझ गई, इसकी वैल्यू जब बेस ई रहती है तो किसी की वैल्यू हमें पता नहीं होती है, ठीक है, लॉग में किसी की वैल्यू पता नहीं होती। जैसे मैं कह दूं log 2 की वैल्यू 0.3010 ऐसी होती है, log 2 की वैल्यू मैं पूछूं तो आप लोग फटाक से लिख देते हो 0.3010, यही लिखते हो। लेकिन एक बात ध्यान रखना, ये कब होता है, जब बेस 10 होता है। क्या होता है, जब बेस 10 होता है उसी की वैल्यू निकाल के रखते हो। आप लोग ध्यान नहीं दिया होगा तो देख लेना, ध्यान देना भाई, लॉग 10 हो, बेस 10 होता है तभी की बात करें, लॉग ई होता है तो उसकी वैल्यू नहीं पता होती है। तो हमें क्या करना होता है, जब किसी का बेस ई हो तो बेस 10 में चेंज करना हो, क्या करना है, बेस 10 में चेंज करना हो तो हम क्या करेंगे भाई, हम क्या करेंगे, 2.303 से गुणा कर देंगे, तो ये लॉग क्या हो जाएगा, लॉग 2 बेस 10 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लॉग 2 बेस 10। अब इसकी वैल्यू हमें निकाल सकते हैं, 3.3010 कर सकते हैं। समझ गए बातें, बिल्कुल समझ गए। इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं भाई, इनको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी ln को हम क्या कर सकते हैं, लॉग 10 में, लॉग बेस 10 में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। ln का मतलब क्या है, लॉग बेस ई। क्या है, लॉग बेस ई। मतलब मैं लिख दो तो क्या लिखना, एक फार्मूला लिख लेना भाई, क्या होता है, ln क्या है ln, ln का मतलब होता है क्या, ln a है, मान के चलो a by a minus x है, बेस ई है, इसको हम लिख सकते हैं ऐसे लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, log a by a minus x लिख सकते हैं बेस ई, ठीक है। जब इसको कन्वर्ट करना ln को, इसी को कन्वर्ट करोगे तो 2.303 से गुणा करके आप लोग क्या करोगे, इसका लॉग के साथ बेस 10 कर दोगे। समझ गए बातें, समझ गए। इसी तरीके से इनको चेंज करेंगे तो क्या आ जाएगा भाई, क्या आएगा, लॉग के टी इक्वल टू क्या आएगा, 2.303 गुणे क्या होगा, log a minus sorry a बटे a minus x base 10। बदल गया, बदल गया। अभी बेस इसका ई था, अब बेस कितना हो गया, 10 हो गया। इसी को कहते हैं समाकलित वेग का समीकरण। क्या कहते हैं, समाकलित वेग का समीकरण प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए। क्या कहते हैं, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए समाकलित वेग का समीकरण है। समझ गए, बिल्कुल समझ गए। स्टेप बाय स्टेप समझ जाना भाई। इसको क्या करते हैं, हमने ln को मैंने चेंज कर दिया लॉग में, और लॉग क्या हुआ, लॉग किसका, वो भी बेस 10 का। किसका, लॉग बेस 10 का है ये। बेस 10 की वैल्यू तुम्हें पता है, लॉग 10 की, लॉग 2 की, लॉग 3 की, लॉग 4 की, लॉग 5 की, लॉग 6 की, इन सब की वैल्यू को बता सकते हो। लेकिन जब बेस ई रहता है तो नहीं बता सकते आप, ठीक है। उसी बेस ई वाले को मैंने बेस 10 में बदला हुआ था, बेस ई वाले को बेस 10 में बदलोगे तो 2.303 से गुणा कर देना, नहीं तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। एक बात ध्यान रखना, सारी मेथड सही लगाओगे, लास्ट में जाके लॉग लगा दोगे, लॉग लगा दोगे तो जब हर अर्ध आई निकालोगे या क्वेश्चन करोगे तो वहां पे गलत आ जाएगा आपका, ठीक है। तो हमेशा ln में ही करना, आप लोग हमेशा ln में करना, जब क्वेश्चन लगाना तो उसको 2.303 से गुणा कर देना, इस बात को ध्यान रखना खास तौर पे, नहीं तो आपका क्वेश्चन समझ के जाना गलत हो जाएगा। तो फिर भाई मुझे ना करना कि मैंने बताया नहीं, मैंने सब कुछ आपको बताया हुआ, बस आपको ध्यान रखने की जरूरत है, नोट कर लेना इस सब चीज़ों को, ठीक है। नोट कर लेना, इजी है, बिल्कुल इजी है, बस नोट करते रहना कि किस तरीके से होता है, ठीक है। इसी को हम लोग कहते हैं समाकलित वेग का समीकरण या वेग स्थिरांक का समीकरण। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स्ट्रा बढ़ा के लिखे तो k equal to क्या लिख सकते हैं भाई, 2.303 बटे टी लॉग क्या हो जाएगा, ए बटे ए माइनस एक्स हो गया। इसी को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, समाकलित वेग का समीकरण, वेग का समीकरण कहते हैं, ठीक है। समीकरण या कहेंगे वेग स्थिरांक का समीकरण या वेग स्थिरांक का व्यंजक, वेग स्थिरांक का व्यंजक, या समीकरण भी बोलते हैं, ठीक है, समीकरण भी बोलते हैं। समझ गए, बातें समझ गए। इस तरीके से आपको इसका क्या लिखना है, वेग स्थिरांक का समीकरण या समाकलित वेग का समीकरण, इस तरीके से आपको लिखना है। पूरे तरीके से डेरिवेशन आता है इसका 4 नंबर से 5 नंबर में, ठीक है, 4 नंबर में आता है करीब करीब आपका डेरिवेशन, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था, इनको थोड़ी सी जहाँ पे वैल्यू है याद करने की ज़रूरत है वहाँ पे याद कर लेना, ठीक है, बातें समझ गए। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। अपने नेक्स्ट टॉपिक आपकी क्या था, आपका अर्ध आयु था, ठीक है। दूसरा तीसरा टॉपिक आपका था अर्ध आयु। दो टॉपिक हो गए आपके इस लेक्चर में, और आपका तीसरा टॉपिक है अर्ध आयु। इसी यहीं से मैं अर्ध आयु निकालूंगा। क्या करूंगा, इस यहीं से मैं अर्ध आयु निकालूंगा। तो मैं इनको रफ कर दे रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ भाई, रफ कर रहा हूँ। जो स्क्रीनशॉट लेना और ले लेना, ठीक है। कॉपी पेन, वैसे आप लोग स्क्रीनशॉट के भरोसे मत बैठना भाई, कॉपी पेन लेके बैठना। क्या करना, कॉपी पेन लेके बैठना, क्योंकि आपको प्रैक्टिस की ज़्यादा ज़रूरत है। वहाँ पे स्क्रीनशॉट नहीं खेलोगे, पेपर में जाके स्क्रीनशॉट नहीं खेलोगे आप लोग। वहाँ पे क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, आपको लिखना है, ठीक है। आपको लिखना है भाई, तो लिखना ज़रूरी है, आपको प्रैक्टिस ही बहुत ही ज़रूरी है भाई। 10 बार भाई मैं कहता हूँ 10 बार रट्टा मारने से अच्छा 10 बार लिख के क्या कर लो, कंफर्म कर लो कि भाई मुझे याद हो गया ये, ठीक है। अब आते भाई प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु। तो प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए तीसरी पॉइंट मैं लिख देता हूँ भाई। तीसरा टॉपिक आपका जो है वो है अर्ध आयु। तीसरी की मैं बात करूँ तो अर्ध आयु है, ठीक है। अर्ध आयु मैंने बताया था इसको किससे दिखाते हैं, टी हाफ से दिखाते हैं। क्या दिखाते हैं, टी हाफ या टी 50%। क्या दिखाते हैं, टी 50% दिखाते हैं। तो बात समझ गए, परिभाषा मैंने वही लिखाई थी जो पीछे होगा। क्या होगा, वे अभिक्रिया जिसमें क्या होता है, समय, एक समय जिस वह समय या अभिक्रिया का वह समय, अभिक्रिया का वह समय जिसमें कोई अभिकारक अपने प्रारंभिक सांद्रता का आधी बचता है। क्या बचता है, आधा बचता है या आधा खत्म हो जाता है, उस समय को हम लोग क्या कहते हैं, अर्ध आयु कहते हैं, ठीक है। सिर्फ डिफिनेशन वही है, सेम है, डिफिनेशन वही सेम है। क्या करने कहेंगे भाई, क्या कहेंगे, लिखेंगे क्या भाई, इसका लिखना क्या है, अपना अपना लिखना क्या है भाई, क्या लिखना है, वह समय, अभिक्रिया का वह समय, अभिक्रिया का वह समय, समय ही तो है, काल का मतलब, आयु का मतलब क्या होता है, समय ही होता है ना, जैसे समय होता है भाई। अभिक्रिया का वह समय जिसमें कोई अभिकारक, कोई अभिकारक, कोई अभिकारक क्या होता है, अपनी प्रारंभिक सांद्रता का, अपनी प्रारंभिक सांद्रता का, प्रारंभिक सांद्रता का आधा हो जाता है। क्या हो जाता है? आधा हो जाता है या आधा खत्म हो जाता है, आधा हो जाता है। क्या हो जाता है? आधा हो जाता है। उस समय को उस अभिक्रिया की अर्ध आयु कहते हैं। क्या कहते हैं? अर्ध आयु कहते हैं। समझ गए क्या कहते हैं भाई? अर्ध आयु यानी कि हाफ लाइफ कहते हैं उसे। उस समय को हम लोग हाफ लाइफ कहते हैं। बात समझ गए? हाफ लाइफ कहते हैं, ठीक है। इसे टी हाफ से या टी 50% से दिखाते हैं। यदि बात करूं, मैं समीकरण लिखा था आपने, समाकलित वेग का समीकरण क्या लिखा हुआ था? समाकलित वेग का समीकरण यदि मैं कहूँ कोई अभिक्रिया ए था, क्या हुआ था? पी बना हुआ था, टी बराबर वही सेम कहानी 0 था, तो ये ए था, ये कितना था? 0 बना हुआ था। यदि मैं टी बराबर टी पे, तो क्या कहूँगा मैं यहाँ पे टी बराबर टी पे ना जाके मैं किस पे जा रहा हूँ? मैं टी बराबर टी ना जाके मैं टी हाफ चला जा रहा हूँ। क्या जा रहा हूँ? टी हाफ जा रहा हूँ। टी हाफ जाने का मतलब समझते हो, आधा समय बिता रहा हूँ, अभिक्रिया का आधा समय जा रहा है, तो ये अभिक्रिया अपनी प्रारंभिक सांद्रता क्या हो जाएगा? आधा हो जाएगा। तो ये एक्स बनता तो एक्स कितना हो जाएगा भाई? इसके बराबर हो जाएगा। अब दोनों क्या हो जाएंगे? बराबर होंगे। यानी कि मैं उसी की बात करूँ, मैं वही सेम कहानी लिखता हूँ। तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि a minus x बराबर क्या हो जाएगा? X हो जाएगा, x बनेगा। यदि मैं समाकलित वेग का समीकरण लिखूँ तो क्या लिख सकता हूँ? के टी इक्वल टू 2.303 गुणे log A बटे ए माइनस एक्स लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। यदि मैं मान सकता हूँ, माना समय कितना हो गया, समय कितना बीत गया? आधा हो गया। समय कितना हुआ? आधा हो गया। तथा तब क्या लिखेंगे आपका अभी का उत्पाद कितना बना, उत्पाद कितना बना, यानी ये अभिक्रिया कितनी हो जाएगी? अपनी प्रारंभिक सांद्रता का आधा, आधा खत्म हो जाएगी, ये आधा खत्म होगी तो ये आधा बनेगा, यानी x कितना बना? a/2 बना, यानी प्रारंभिक सांद्रता का आधा हो गया। यही बात समझ गया क्या बोला गया? जब ये क्या होगा? आधा खत्म हो जाएगा, ये आधा खत्म होगा। आधा खत्म होने का मतलब क्या है? ये आधा बना होगा, आधा बना होगा, आधा बनने का मतलब क्या है? प्रारंभिक सांद्रता का हाफ हो जाएगा, यानी आधा बनेगा तो प्रारंभिक सांद्रता ए है, उसका आधा कितना था? a/2 हो जाएगा। बात समझ में आए? इस चीज को उठाकर इसी समीकरण में रख दो, इस चीज को उठाकर इसी समीकरण में रख दोगे तो क्या हो जाएगा? के इंटू क्या हो जाएगा? टी हाफ हो जाएगा। बातें समझ में आई? सिंपल सी तरीके से चलना है भाई। 2.303 गुणे क्या होगा भाई? लॉग ए बटे ए माइनस, अब क्या लिखेंगे? x की जगह पे क्या लिखेंगे? अब x ना लिख के मैं क्या लिखूंगा, क्या लिखूंगा? a/2 लिखूंगा, क्या लिखूंगा, a/2 लिखूंगा। समझ गए बातें, समझ गए बिल्कुल आप लोग। के इक्वल टू अच्छे बच्चे हो भाई, आप समझ जाओगे जल्दी से बातें को, ठीक है। बातों को जल्दी समझ लेना भाई, आप अच्छे हो, अच्छे लोग अच्छे समझते हैं, ठीक है। 2.303 गुणे क्या हो जाएगा लॉग। अब इसको थोड़े से भाई कन्वर्ट कर लो, क्या करना है कन्वर्ट कर लेना। इसमें से इसको घटाओगे क्या बचेगा, यदि मैं लिख सकता हूँ लॉग ए बटे, इसमें से इसको घटाओगे तो क्या बचेगा ए बटे 2, क्या बचेगा a/2 बचेगा, ठीक है। इस तरीके से ये समीकरण बना। अब इस चीज़ को मैं आगे लिख सकता हूँ, इधर लिखता हूँ भाई क्या होगा, मैं थोड़ा से दूसरे पेन से दिखा देता हूँ। ये हो गया। अब एक चीज़ समझ लेना, मैथ है थोड़ी सी समझ लेना, सारे लोग समझ लेना। यदि देखो किसी चीज़ के पावर ए है, ए बाई बी है और सी बाई डी है, क्या है ए बाई बी है, सी बाई डी है, तो इसको लिखोगे, यदि मैं उल्टा करूं इसको ऊपर ले जाऊंगा तो क्या हो जाएगा ए बटे बी गुणे सी बटे डी हो जाता है, ठीक है। इसी चीज़ में देखना, अब उसी यहाँ से देखना, यदि मैं इसको हटा दूं, क्या करूं मैं इसको हटा देता हूं तो क्या लिख सकते हो आप लोग, ए बटे सी बटे डी हो जाएगा। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, बी यहाँ से हट जाएगा, बी हट जाएगा, तो यानी a into C upon D. बात सही समझ गए, क्या होगा a into C upon D हो जाएगा, समझ गए। इसी तरीके से रख लेना, किस चीज़ को हटा रहा है वहाँ देख लेना। तो क्या करेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई के टी, ध्यान रखना इसी चीज़ को, इस चीज़ को ध्यान रखना, के टी इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई, के टी हाफ हो जाएगा, क्या हो जाएगा 2.303 ln sorry log क्या होगा, ये बेस 10 है, ना लिखने का मतलब क्या है, बेस 10 है, ठीक है, समझ लेना। लॉग ई की बात करेगा तो वो लॉग बेस ई की बात करेगा तो ln लिखेंगे डायरेक्ट हम लोग, ठीक है। यहाँ पर 10 है बेस, समझ लेना इसको, ठीक है। इसको क्या लिखोगे भाई, ए क्या है अपना, ए है, और सी क्या है, ए है, और डी क्या है, सॉरी यहाँ पर डी क्या है आपका, सी क्या है, 2 है, ये वाला, ये क्या है आपका, ये चीज़ है। समझ गए बातें, समझ गए आप लोग। क्या लिखोगे भाई, क्या लिखोगे यहाँ पे, क्या हो जाएगा ए बटे ए गुणे 2, यही होगा। बातें समझ गए, बातें समझ गए आप लोग। क्या करना है भाई, ध्यान देना इस चीज़ को। यहाँ पर क्या था, ए माइनस ए बटे 2 था, इसमें से घटाओगे ए बटे 2 बचेगा, इसको गुणा करोगे तो इसको ऊपर ले जाओगे तो ये 2 वाला क्या चलेगा, सबसे ऊपर चला जाएगा। क्या होगा, सबसे ऊपर चला जाएगा, जाएगा सबसे ऊपर ए बटे ए 1 बाई ए हो जाएगा, ठीक है। बातें समझ गए। अब करना है क्या आपको, के इंटू टी हाफ क्या हो जाएगा भाई, 2.303 एल लॉग क्या हो जाएगा भाई, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, लॉग 2 आएगा। लॉग 2 की वैल्यू अभी मैंने बताया हुआ था, लॉग 2 की वैल्यू मैंने अभी बताया हुआ था। तो क्या हो जाएगा भाई, के हाफ इक्वल टू 2.303 गुणे लाग 2 की वैल्यू 0.3010 होता है। क्या होता है, 3010 होता है। अब इनका मल्टीप्लाई आपस में करोगे तो क्या आएगा, के टी टी हाफ, आप लोग करके देख लेना भाई, आप लोग करके देख लेना, आएगा 0.693। क्या आएगा, 0.693 आएगा। तो इस बात को ध्यान रखना, इस बात को ध्यान रखना। तो क्या हो जाएगा, टी हाफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, टी हाफ इक्वल टू क्या होगा, 0.693 हो जाएगा, अपान के हो जाएगा। ये होता है अर्ध आयु। क्या होता है, अर्ध आयु। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु। तो लिख सकते हो भाई ये क्या है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए क्या है, अर्ध आयु। क्या है, अर्ध आयु है। भाई आराम से समझते रहना सभी लोग आराम से। अर्ध आयु यानी टी हाफ है। इस तरीके से टी हाफ निकाल सकते हो आप लोग, ठीक है। इस पे कैलकुलेशन आता है, सीधे डायरेक्टली रख दोगे के की वैल्यू और टी हाफ निकल के आ जाएगा। समझ गए बातें, समझ गए, कैलकुलेशन भी आता है इसी के ऊपर, समझ गए बातें। तो क्या करना था इसमें समझ गए आप लोग, ठीक है, समझ लिए हो आप लोग, ठीक है। तो आगे हम लोग चलते हैं भाई, क्या करना है आप उनको या अपने को याद करना है भाई। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं क्या क्या उदाहरण है, क्या क्या उदाहरण है इस प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए। देखो मैंने कहा था जो अभिक्रिया का समीकरण या अभिक्रिया का वेग है, सारी की सारी क्या एक्सपेरिमेंटल चीज़ है, ठीक है। क्या है, एक्सपेरिमेंटल चीज़ है, यानी कि प्रायोगिक मान है। क्या है, प्रायोगिक मान है, यानी पूरा का पूरा प्रयोग के ऊपर है, ठीक है। तो प्रयोग के ऊपर है तो समीकरण जो होता है ना, समीकरण तो हम बना सकते हैं, लेकिन जो अभिक्रियाएं बताती हैं कि कौन सी अभिक्रिया प्रथम कोटि की होगी, कौन सी कोटि शून्य कोटि की होगी, कौन सी द्वितीय कोटि की होगी, कौन सी तृतीय कोटि की होगी, उसके मान फिक्स होते हैं। तो सारी अभिक्रियाओं के लिए मान फिक्स है कि यह अभिक्रिया प्रथम कोटि के लिए है, ठीक है। बात समझ में आई। तो हम लिख लेते हैं भाई कौन कौन से एग्जाम्पल है प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए, ठीक है। बात समझ गए, बातें समझ गए। चलो लिख लेते हैं भाई कौन कौन से अभिक्रिया के लिए प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। देखो भाई नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम एग्जाम्पल किसके, क्या करते हैं एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं भाई। एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं, यानी कि उदाहरण क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है, यानी एग्जाम्पल इसके क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं भाई, देखो समझ लेना इस चीज़ को क्या करना, जब आपके पास परऑक्साइड होगा, कभी भी परऑक्साइड का आप अपघटन कराओगे, परऑक्साइड का अपघटन कराओगे, इसे परऑक्साइड कहते हैं। अब जब भी परऑक्साइड का अपघटन कराओगे क्या बनेगा, जल बनेगा और ऑक्सीजन गैस मुक्त होगी। क्या होगी, ऑक्सीजन गैस मुक्त होगी। यदि आप इसको बैलेंस करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर हाफ लगा दोगे, ठीक है, बैलेंस करोगे हाफ लगा दोगे, यानी कहेंगे कि ये अभिक्रिया क्या होगी, प्रथम कोटि की अभिक्रिया होगी। ये अभिक्रिया जो चलेगी वो प्रथम कोटि की अभिक्रिया होगी। और मैं कह दूँ इस अभिक्रिया के लिए आप वेग का समीकरण लिखो तो क्या लिखोगे, वेग का समीकरण लिखोगे तो क्या लिखोगे, dx upon dt क्या हो जाएगा, समानुपाती होगा इसके सांद्रता के, यानी मोलर सांद्रता किसके होगा, H2O2 के मोलर सांद्रता पावर 1 हो जाएगी। पावर क्या होगी, 1 होगी, यानी कि इसका सांद्रता का एक ही अणु क्या करेगा, भाग लेगा, एक ही अणु भाग लेगा। इसको हटाओगे, बराबर का चिन्ह लगाओगे तो क्या होगा, K हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से क्या अभिक्रिया का वेग का समीकरण हो जाएगा। समझ गए, अभिक्रिया के वेग का समीकरण इस तरीके से बनेगा। फिर इसको डेरिवेट करोगे आप लोग, एक नया चीज मिलेगा। समझ गए, सांद्रता वहां पे दिया रहेगा, उस तरीके से आप लोग मिल जाएगा, ठीक है। यदि मैं दूसरा एग्जाम्पल की बात करूं, मैं किसकी बात करता हूं, लिख देता हूं भाई इसको, क्या होगा, dx upon dt, यानी dx क्या है, इसके बनने की दर है, ठीक है। क्या हो जाएगा, बराबर के समा मोलर द्रव्यमान H2 और O2 है, ठीक है। अब मैं दूसरे एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल हो गया, दूसरे एग्जाम्पल की मैं बात करूँ तो क्या होता है, दूसरा एग्जाम्पल क्या होता है, नाइट्रोजन डाई नाइट्रोजन पेंटा ऑक्साइड। क्या होता है, di nitrogen penta oxide, penta का मतलब 5, ऑक्साइड का मतलब O, ठीक है। इसका अपघटन कराओगे, क्या करोगे, इसका अपघटन कराओगे, क्या बनता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनता है, प्लस में ऑक्सीजन गैस बनती है। क्या बनती है, ऑक्सीजन गैस बनती है भाई। बैलेंस कर लेना, बैलेंस कर लेना, इसको 2 कर देंगे हो जाएगा, ठीक है। 5 हो गया, 2 दूनी 4 1 5, यहाँ पे हाफ कर देंगे, क्या कर देंगे, हाफ कर देंगे, बन जाएगा भाई, बन जाएगा 2 दूनी 4 और 1 5 हो गया, ऑक्सीजन अपना बैलेंस हो गया, बैलेंस हो गया। आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, 2 2 से गुणा कर दोगे, यहाँ 4 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 2 1 हो जाएगा, ठीक है। अलग तरीके से बैलेंस कर सकते हो, आपके बैलेंसिंग वो पड़ गया हो पीछे, ठीक है। अब ये अभिक्रिया होगी, इस अभिक्रिया का क्या होती है, ये अभिक्रिया भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया ही होती है। यदि मैं इसकी बात करूं अभिक्रिया के वेग का समीकरण लिखना तो क्या कहोगे, dx upon dt, यानी कि अभिक्रिया का वेग बराबर क्या हो जाएगा, k into molar सांद्रता किसकी हो जाएगी, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड का हो जाएगा, ठीक है। डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड का सांद्रता हो जाएगी। ये इस तरीके से इस अभिक्रिया का वेग का समीकरण लिख सकते हैं। बातें समझ में इस तरीके से हम लिख सकते हैं। यदि मैं नेक्स्ट के बाद बात करूं, और बात कर लेते हैं भाई, और बात कर लेते हैं। आप एक ही दो दिया होगा, एक ही तो शायद यही पॉपुलर है, ये वाली पॉपुलर अक्सर पूछी जाती है, इसको नोट कर लेना भाई, मैं मार्क कर देता हूँ रेट से।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जितना भी इंपॉर्टेंट स्टार लगा सकते हो, हच लगा सकते हो, सारी चीज़ें लगा लेना इस पर, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख लेना अपना भाई, किसी भी पेपर में उठा के लेना, सबसे ज़्यादा बार पूछी गई है, लगभग लगभग हर बार पूछी जाती है लगभग ये, ठीक है। अब तीसरी की मैं बात कर लेता हूँ। तीसरा क्या होता है भाई, सल्फ क्या होता है, सल्फ्यूरिक क्लोराइड। क्या होता है, सल्फ्यूरिक क्लोराइड होता है, नाम है सल्फ्यूरिक क्लोराइड, लिख लेना SO2Cl2। इसको तोड़ोगे, इसको आप क्या कराओगे, अपघटन कराओगे तो क्या होगा, SO2 plus में Cl2, क्या होगा, Cl2 हो जाएगा। इसका भी उसी तरीके से लिख सकते हो अभिक्रिया के वेग का समीकरण। इस तरीके से तीन तीन एग्जाम्पल भाई, इसमें से पूछता है, सिर्फ एक ही ज़्यादा ज़्यादा पूछता है, कभी इसको भी पूछ लेगा, कभी इसको भी पूछ लेगा, ऐसी नहीं है कि यही पूछेगा। आपको पूछने का भाई तरीका कभी ना कभी कोई ना कोई चीज़ बदलती है टाइम पे, ठीक है, समझ गया। इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं ये होता है एग्जाम्पल कि ये अभिक्रियाएं जो होती हैं वो प्रथम कोटि की अभिक्रिया कभी भी बदल नहीं सकती। ये एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है, ये भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया, ये भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया। और मैं एक एग्जाम्पल आपको दे दूं जो आप पढ़ते आ रहे हो, आपके एग्जाम में ही पूछा जाता है, ठीक है, उसका एक शॉर्ट नोट बनता है, तो मैं इसी यहीं पे इसको डिस्क्राइब कर देता हूँ। आप कार्बनिक पदार्थ में पढ़े होगे, आप लोग कार्बनिक पदार्थ में उस चीज़ को पढ़ते हो, कार्बनिक रसायन में आप पढ़ते हो, यानी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में उस चीज़ को पढ़ते हो। एक रिएक्शन पढ़ा होगा आपने, SN1 reaction. क्या कहते हैं, SN1 reaction पढ़ा होगा आपने, पढ़ा होगा कि नहीं भाई, पढ़ा होगा, मुझे लग रहा है पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो पढ़ेंगे आप लोग, ठीक है, नहीं पढ़ा होगा तो आप लोग पढ़ेंगे। SN1 reaction, SN1 reaction का मतलब होता है सब्स्टिट्यूशन, इसका मतलब होता है सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन, इसका मतलब होता है न्यूक्लियोफिलिक। क्या होता है, न्यूक्लियो, ठीक है, न्यूक्लियोफिलिक। और इसका मतलब है प्रथम कोटि की। क्या होता है, प्रथम यानी फर्स्ट ऑर्डर होता है। क्या होता है, फर्स्ट ऑर्डर होता है। मैं हिंदी के बात करूं तो इसका मतलब क्या होता है, विस्थापन होता है। क्या होता है, विस्थापन, विस्थापन, विस्थापन। न्यूक्लियोफिलिक का क्या होता है हिंदी, क्या होता है भाई, न्यूक्लियोफिलिक क्या होता है, नाभिक स्नेही, विस्थापन, नाभिक स्नेही, नाभिक स्नेही अभिक्रिया। जितने भी विस्थापन नाभिक स्नेही अभिक्रियाएं होती है लगभग प्रथम कोटि की, ये दो कोटि की अभिक्रियाएं फॉलो करती है। विस्थापन नाभिक स्नेही, विस्थापन नाभिक स्नेही या स्नेही विस्थापन अभिक्रिया जो होती है वो दो प्रकार से होती है, एक प्रथम कोटि की होती है, एक द्वितीय कोटि की होती है। बातें समझ में आई, एक प्रथम कोटि की होती है, द्वितीय कोटि की, यानी एक अभिक्रिया SN1 होती है और एक अभिक्रिया क्या होती है, SN2 होती है। तो इसका मतलब समझना इसकी कोटि कितनी एक है और इसकी कोटि कितनी है, दो है। तो मैं पहचान बता देता हूँ, मैं पहचान बता देता हूँ, ऑर्गेनिक है, थोड़े से भी पढ़ लेना यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर यहीं से निकल के जाती है वो, इसकी आर्डर ना यहीं से बताते हैं हम लोग, ठीक है, इसी केमिस्ट्री से बताते हैं।
काइनेटिक्स से ही बताते हैं हम लोग कि उसकी ऑर्डर क्या है। तो मैं बता देता हूँ, जितने भी 3 डिग्री होते हैं, 3 डिग्री के हाइड्रोकार्बन होते हैं, ठीक है, बात समझ में, 3 डिग्री के कार्बोकेटायन या हाइड्रोकार्बन होते हैं, वो लगभग लगभग SN1 reaction follow करते हैं। क्या करते हैं, SN1 reaction follow करते हैं। यानी 3 डिग्री के जितने भी होंगे उनकी अभिक्रिया क्या होती है, उनकी अभिक्रिया क्या होती है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है, ठीक है। मैं बात करूंगा, यदि आप क्या कराते हो CH3, मैं एग्जांपल दे दूँ, CH3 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 chlorine करा दोगे, यहाँ पे क्लोरीन लगा दोगे, आप किसी का विस्थापन कराओगे किसी से, HCl से या किसी और से करा दो, सॉरी HCl से नहीं, हम बात कराते हैं किससे, किससे कराते हो आप लोग, किसी से करा दो, बेस डाल दो, क्या कर दो, बेस डाल दो, बेस डाल दो या कोई भी बेस डाल दो, इसमें क्या करेगा ये, इसको विस्थापित कर देगा। विस्थापन करेगा कि नहीं, विस्थापन करेगा कि नहीं, NaCl बना देगा, यहाँ पर OH आ जाएगा। तो इसका जो फॉलो करता है CH3, ये मैकेनिज्म जो फॉलो करता है वो फॉलो करता है SN1 करता है। क्या करता है, SN1 करता है, बन जाएगा 3 डिग्री का अल्कोहल बन जाएगा। क्या बनेगा, 3 डिग्री अल्कोहल बनेगा, जिसको बोलते हैं 3 डिग्री अल्कोहल बनेगा। और बनेगा आपका क्या बनेगा भाई, NaCl बनेगा। क्या बनेगा, NaCl बनेगा। ये विस्थापन अभिक्रिया है, विस्थापन अभिक्रिया, इस अभिक्रिया को बोलेंगे SN1 reaction. क्या बोलते हैं, SN1 reaction follow करते हैं। यानी इस अभिक्रिया की बात करेगा तो ये अभिक्रिया प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, तो ध्यान रखना। तो लगभग लगभग 3 डिग्री वाले जो होते हैं अच्छा देते हैं, 2 डिग्री वाले भी देते हैं। सबसे ज़्यादा अच्छा प्रथम कोटि की अभिक्रिया क्या होती है, 3 डिग्री होती है, उसके बाद 2 डिग्री होती है, 1 डिग्री लगभग नहीं होती, लगभग नहीं होती है कह सकते हैं, लेकिन बिल्कुल होती नहीं है, बहुत ही रेयर केस में मिलती है, ठीक है। तो ये बातें खत्म कर देना, ठीक है। तो 3 डिग्री सबसे अच्छी देती है, समझ गए, प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है, समझ गए, बातें समझ गए। जल्दी से हम बात कर लेते हैं भाई, इनके लक्षण की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लक्षण की बात करते हैं, ठीक है। तो भाई जल्दी से ख़त्म करते हैं इस चीज़ को, लक्षण की बात करते हैं भाई। लक्षण क्या है, जो जो पढ़ के आए हो ना, जो जो प्रथम कोटि के बारे में इंफॉर्मेशन देता है वही उसके लक्षण होते हैं। प्रथम कोटि की मैं बात करूं तो मैं प्रथम कोटि के पहले लक्षण की मैं बात करूं, किसका बात करता हूं, लक्षण की बात करता हूं। मैं हेडिंग डाल देता हूं भाई, लक्षण, प्रथम कोटि के लक्षण, लक्षण की मैं बात करूं यानी इंफॉर्मेशन कौन कौन सी चीज़ें देती है भाई। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लक्षण क्या है भाई, इसका पहली बात तो करते हैं क्या, इसका जो अभिक्रिया का वेग का समीकरण, पहली बात करते हैं अभिक्रिया का वेग का समीकरण क्या है, dx upon dt equal to k a minus x है, यही तो उसका लक्षण है। ऐसे कभी अभिक्रिया का वेग का समीकरण ऐसा दिख गया तो हम समझ जाएंगे भैया ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया है आपकी, ठीक है। दूसरा लक्षण की बात मैं करूँ, दूसरे लक्षण की मैं बात करूँ, क्या कर सकता हूँ मैं, इसको लिखोगे कैसे, dx अपान प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग का समीकरण dx upon dt equal to k into a minus x होता है, ये प्रथम लक्षण हो गया, ठीक है। क्या हुआ, प्रथम लक्षण हुआ। यदि द्वितीय लक्षण की मैं बात करूँ तो क्या कहूँगा मैं, इसके वेग स्थिरांक, इसमें ऐसे पूछूंगा मैं, प्रथम प्रारंभिक सांद्रता और बची हुई सांद्रता में क्या संबंध है, मैं पूछूंगा प्रारंभिक सांद्रता और बची हुई सांद्रता में क्या लक्षण, वो क्या कहते हैं इसको, है। तो क्या कहोगे, क्या कहोगे भाई, इसका जो व्यंजक निकाला था हमने, व्यंजक निकाला होता है वेग स्थिरांक का वही होता है। तो क्या लिखा निकाला था हमें, के टी इक्वल टू क्या होता है 2.303 लॉग ए बटे ए माइनस एक्स, यही तो होता है। ये प्रारंभिक मात्रा हो गई और ये क्या हुआ, बची हुई मात्रा, दोनों में संबंध आ गया, दोनों में संबंध आ गया। यही बताता है आपका क्या, प्रथम कोटि की अभिक्रिया। यदि मैं बात करूंगा मोलर सांद्रता यानी सांद्रता वेग का, अभिक्रिया के वेग का, यदि मैं क्या बोलूं, अभिक्रिया के लिख सकता हूं, अभिक्रिया के वेग का मात्रक, अभिक्रिया के वेग का मात्रक क्या होता है, मोल, मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड होता है। यही होता था मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड। यदि मैं वेग स्थिरांक की बात करूं, प्रथम कोटि के वेग स्थिरांक की मैं बात करूं, इसकी बात करता हूं, वेग स्थिरांक का मात्रक आपने निकाल के दिखाया था भाई, आपने पहले ही बार निकाला था जब मैंने क्या निकलवाया था आपसे, क्या निकलवाया था, एम पावर, क्या निकाला था आपने भाई, m power n minus one minus n into क्या निकाला था आपने, L power n minus one second inverse, ये निकाला हुआ था। यानी कि एक एन की वैल्यू क्या इतना है, 1 है, प्रथम कोटि का मतलब 1 है, इसकी वैल्यू हो गई यहाँ पर क्या हो जाएगा, m power 1 minus 1 L power 1 minus 1 second power minus 1 हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा भाई। ऐसा निकाला था आपने, ऐसा ही निकाला था। क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू 0 हो जाएगी, इसकी वैल्यू 0 हो जाएगी, सेकेंड इनवर्स आएगा। क्या आएगा, मात्र क्या होता है, सेकेंड इनवर्स होता है। क्या होता है, सेकेंड इनवर्स होता है। लिख लोगे, लिख लोगे, होता है। समझ गए, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मात्रक ये होता है। इसको लिख सकते हो भाई, 3 पॉइंट हो गए, 3 पॉइंट हो गए। चौथा पॉइंट क्या लिख सकते हो भाई, क्या लिख सकते हो, क्या कह सकते हैं, इसका जो मात्रक होता है, यदि टी हाफ की मैं बात करूं, किसकी चौथे की मैं बात करूं तो लिखोगे इसका अर्ध आयु, क्या लिखोगे, इसका अर्ध आयु, अर्ध आयु क्या होता है, अर्ध आयु प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करती है, प्रारंभिक सांद्रता पर, प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करती है। लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। क्यों, आपने पढ़ा हुआ था, क्या पढ़ा हुआ था, के टी हाफ इक्वल टू क्या पढ़ा था, 0.693 अपान के। क्या प्रारंभिक सांद्रता इसके बीच में कहीं दिख रही है? प्रारंभिक सांद्रता क्या थी, ए थी, क्या थी, ए थी। क्या प्रारंभिक सांद्रता कहीं बीच में आ रही है? इसका टर्म प्रारंभिक सांद्रता का कोई पता नहीं आ रहा है ना, नहीं आ रहा है, इसका मतलब इसकी सांद्रता पर निर्भर नहीं करता इसका अर्धायु। चौथी पांचवी बात क्या लिख सकते हैं भाई, पांचवी बात क्या लिख सकते हैं, इसका वेग का लक्षण में क्या लिख सकते हैं, इसका जो वेग होता है, अभिक्रिया का वेग होता है प्रथम कोटि के लिए, क्या कहेंगे, प्रथम कोटि के लिए अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर करता है। क्या करता है, प्रारंभिक सांद्रता पर, पर निर्भर करता है। क्या करता है? निर्भर करता है। समझ गए, पांच बातें हो गई, इतना तो बहुत है आपके लिए। क्या है? अभिक्रिया का वेग प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर करता है। क्यों करता है भाई? आपने लिखा हुआ था प्रारंभिक सांद्रता, तो यही लिखी हुई थी, प्रारंभिक सांद्रता यही लिखी थी ना। वेग का समीकरण, वेग का समीकरण देखो इस पर निर्भर कर रहा है कि नहीं, यही तो आपने निकाला था। ये समीकरण कहाँ से निकाला था? dx upon dt equal to क्या, समानुपाती क्या होता है, a power sorry a minus x power 1, यही होता था ना। यानी ये सांद्रता है ना, इसकी सांद्रता पे, यानी प्रारंभिक सांद्रता कह सकते हैं या सांद्रता पे कह सकते हो। अभिकारक लिख लो, ज़्यादा बेहतर होगा। प्रारंभिक भी है उसके साथ में, लेकिन प्रारंभिक भी लिख सकते हो और इसका अभिकारक भी लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है भाई। अभिकारक तो अभिकारक लिखना ज़्यादा बेहतर होगा। तो अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर करता है, यही तो अभिकारक की सांद्रता है, बची हुई सांद्रता यही है, तो इसके ऊपर निर्भर करता है। तो क्या कह सकते हैं, अभिक्रिया का वेग अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर करता है। ये सब ज़्यादा सूटेबल हैं, अच्छे भी हैं, तो सही लगेंगे इस पर, ठीक है। इस तरीके से हमने पढ़ा था क्या, पहले आज क्या पढ़ा हमने, अभिक्रिया का वेग का समीकरण तथा अभिक्रिया का वेग के समाकलित वेग का समीकरण पढ़ा, अर्ध आयु पढ़ा, फिर मैंने एग्जाम्पल बताया और उसके बाद मैंने क्या बताया आपको, लक्षण बताया, ठीक है। क्या बताया, लक्षण बताया। इस तरीके से आपका अभिक्रिया का प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग पूरी तरीके से कंप्लीट है, आपके बोर्ड के नज़रिए से पूरी तरीके से ये कंप्लीट है, पूरा कंप्लीट है। आपके एक्स्ट्रा भी चाहो तो एक्स्ट्रा भी है इसके अंदर, ठीक है। इसको ध्यान से पढ़ना और अच्छे से तैयार कर लेना भाई, क्योंकि ये पूछता है, पूरे नंबर पूछता है और फ्री के नंबर देता है, एकदम बिल्कुल फ्री के, आसान आसान तरीका है करने का, ठीक है। तो हम आगे लेके आएंगे सारे क्वेश्चन के, इसमें सारे क्वेश्चन को फ्रेम करके लेके आएंगे, ठीक है। जैसे आपके बोर्ड एग्जाम में जिस तरीके से इसके क्वेश्चन पूछते हैं, जीरो आर्डर हो गया या प्रथम आर्डर का हो गया, प्रथम कोटि की या शून्य कोटि के हो गए, या फिर वो अलग भी क्वेश्चन होंगे, उसके भी सारे क्वेश्चन एक अलग सेगमेंट और अलग तरीके से वीडियो के साथ आएगा, अलग लेक्चर में आएगा, ठीक है। तो इसके लिए इतना बहुत है आज के लिए, ठीक है। और यदि वीडियो को देख रहे हो तो भाई लाइक करो, अच्छा लगे तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, और धन्यवाद।